सांप की तरह पानी में दौड़ने वाली इस लकड़ी को गरुड़ संजीवनी लकड़ी कहा जाता है। हिमालय क्षेत्र में पाई जाने वाली ये गरुड़ संजीवनी जड़ी बूटी, इसकी विशेषता ये है कि ये पानी के बहाव के विपरीत दिशा में बहने का हुनर रखती है। इस लकड़ी को चितावर, उल्टी बेल, बंदूक बेल, डबरी बेल, हटजोड़ और गरुड़ संजीवनी के नाम से जाना जाता है। ये गरुड़ संजीवनी लकड़ी अपने अनोखे गुणों के कारण ही वैज्ञानिकों के लिए रिसर्च का विषय बनी हुई है। ये सांप की तरह दिखने वाली लकड़ी है, जिसमें पानी की विपरीत दिशा में बहने का गुण होता है। यदि किसी पानी से भरे बर्तन में गरुड़ संजीवनी रखी है और ऊपर से अलग पानी डाला जाए तो ये पानी की धारा के साथ ऊपर चलने लगती है। माना जाता है कि ये लकड़ी जिसके पास होती है, उसके पास बहुत पैसा आने वाला होता है। बहुत से तांत्रिक भी इस लकड़ी का उपयोग तंत्र क्रिया के लिए करते हैं।